कि उद्धव बाला साहब ठाकरे जी के पार्टी का यानी इंडिया अलायंस का उम्मीदवार ही यहाँ से चुन के आने वाला है।
कि हम विकास के मुद्दे पे जीत हासिल करेंगे।
वोटिंग जो है वो इंडिया आघाड़ी के हित में जाएगा और ये मोदी सरकार जाने वाला है।
उत्तर पश्चिम लोकसभा क्षेत्र से महाविकास आघाड़ी के उम्मीदवार अमोल कीर्तिकर हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं, क्योंकि चुनावी महासंग्राम मचा हुआ है, प्रचार अभियान अपने चरम पर है। अमोल जी, जिस तरीके से अब बात करें कि कुछ ही दिन बचे हैं मतदान को लेकर, जनता के बीच किन मुद्दों को लेकर आप मैदान में प्रचार कर रहे हैं, क्या प्रतिसाद मिल रहा है?
भेदभाव की राजनीति नहीं होनी चाहिए और जो हम वादा करते हैं वो वादा हम पूरा करना चाहिए। ये लोगों ने 10 साल में वादे पूरे नहीं किए और अभी भेदभाव की राजनीति आगे करके वो वोट जुटाना चाहते हैं, लेकिन इस बार जनता वो उनको दिखाने वाली है। ये हिंदुस्तान एक था, एक है और एक ही रहने वाला है। और इस उत्तर पश्चिम जिले में सब मतदारों ने निश्चित किया है कि उद्धव बाला साहब ठाकरे जी के पार्टी का यानी इंडिया अलायंस का उम्मीदवार ही यहाँ से चुन के आने वाला है।
जिस तरह से आप प्रचार अभियान में हैं, जब जनता के बीच जा रहे हैं, तो क्या क्या समस्याएं लोग आपसे शेयर कर रहे हैं, क्या क्या मुद्दे बता रहे हैं?
देखिए, लोकल डेवलपमेंट जो होता है ना, उसके अलग अलग मुद्दे, लेकिन जो वादे किए गए थे कि एक साल में 2 करोड़ नौकरियां जनरेट करेंगे, वो नौकरियां तो जनरेट उन्होंने किया नहीं है, बराबर है। बहुत से लोगों की नौकरियां गई है, कई लोगों के पगार कम हो गए। जो महंगाई जो है, महंगाई के मार से हमारे सब गरीब जनता एकदम व्यथित है। उसके बाद में जो गैस सिलेंडर का उन्होंने बोला था 450 रुपया जब भी गैस सिलेंडर था 2009 में, तभी मोदी जी बोले थे कि गैस सिलेंडर को नमन करके आप वोटिंग करने के लिए जाओ, और ये टाइम तो गैस सिलेंडर 1000 के ऊपर गया, तो इस टाइम मेरे ख्याल से साष्टांग नमन करके जाना पड़ेगा वोटिंग को। और 100% ये बार जनता दिखाने वाली है कि अगर आप कहते हैं वो करते नहीं तो हम लोग आपको नीचे उतारेंगे।
जिस तरह से उत्तर पश्चिम लोकसभा क्षेत्र की बात करें, यहाँ पर पिछले 10 सालों से आपके पिताजी सांसद थे, अब आपको एक बार मौका जो है महाविकास आघाड़ी ने दिया। हालांकि अब पिताजी ये कह रहे हैं कि पहले मैं राजधर्म निभाऊंगा, मैं रविंद्र वायकर का प्रचार करूंगा, तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा डिफरेंस लग रहा है, जनता के बीच कुछ ऐसा मतभेद लगेगा?
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। जनता इस बार खरे के साथ में, खोटे के साथ में नहीं है। और महाराष्ट्र के जनता को ये तोड़फोड़ की राजनीति उनको हजम नहीं होती है। तोड़फोड़ की राजनीति के खिलाफ वोट करने वाले हैं, वो कोई भी हो जाए। देखो, उनको चुन के लाने वाले सब लोग शिवसेना उद्धव बाला साहब ठाकरे जी के पास में ही है। तो जो उनको बनाने वाले थे, अगर वो उद्धव जी के साथ में है, तो मुझे कोई दिक्कत नहीं लगती है।
जिस तरह से पार्टी के प्रत्याशी की बात करें, रविंद्र वायकर जी से आप मुकाबला है, जिस तरह से वो विधायक रहे हैं और सांसद, अब कहीं ना कहीं सरकार उनके साथ है, मुख्यमंत्री उनके साथ है, तो किस तरह का कितना जो है टक्कर दिखाई दे रहा है?
उनके साथ कोई भी रहे, जनता हमारे साथ है और जनता दिखाने वाले है वोटिंग के माध्यम से।
मोदी की जो नारा है अब की बार 400 के पार, मोदी जी का नारा अब की बार 400 पार, मोदी जी की गारंटी।
200 बार करा के दिखाइए, उसके बाद में मानेंगे।
200 पार और अब की बार तड़ी पार का जो नारा दिया गया है, ऐसे में बात करें तो महाविकास अघाड़ी के उम्मीदवार हैं अमोल कीर्तिकर, जो लगातार ये दावा कर रहे हैं कि जीत पक्की है क्योंकि जनता हमारे साथ है। और 400 का जो नारा दिया है बीजेपी ने, अगर 200 का पार हो गया तो वो देखने वाली बात होगी। लेकिन सवाल ये है कि कहीं ना कहीं इस सीट पर पिता और पुत्र दो अलग अलग पार्टियों के लिए प्रचार करते नजर आ रहे हैं। एक तरफ जो है पुत्र कैंडिडेट है तो दूसरी तरफ जो है वर्तमान में सांसद रहे गजानंद कीर्तिकर जो है उनके विरोधी पक्ष जो है उनके साथ है रविंद्र वायकर के। तो देखने वाली बात ये होगी कि आने वाले समय में जो चुनावी नतीजे आएंगे, 20 तारीख को जब यहाँ पर मतदान होगा और 4 तारीख को जब मतगणना होगी तो जनता तय करेगी कि उत्तर पश्चिम लोकसभा क्षेत्र से जो सत्ता का ताज होगा वो किसके सिर पर होगा। अंधेरी की अगर बात करें तो उत्तर पश्चिम लोकसभा क्षेत्र में इस समय चुनाव प्रचार अपने सरगर्मी पर है, क्योंकि यहां पर 20 मई को मतदान होने हैं और शिवसेना उद्धव ठाकरे गुट के उम्मीदवार यानी महाविकास अघाड़ी के उम्मीदवार अमोल कीर्तिकर की प्रचार रैली चल रही है। हमारे साथ मौजूद हैं शिवसेना अंधेरी पश्चिम लोक विधानसभा के समन्वयक सुनील खाबिया, उनसे जानते हैं इस बार जनता क्या कुछ मतदान किस मुद्दे पर करेगी।
आप देखो, जनता विकास के ऊपर मतदान करेगी। इनके जुमलेबाजी, हिंदुत्व का जो सब्जेक्ट है वो महंगा पड़ रहा है। आप समझ सकते हैं, हमारे जो उद्धव साहब है, एक मिनट, उद्धव साहब है जो 2.5 साल में मुख्यमंत्री के तौर पर महाविकास आघाड़ी ने जो काम किए थे, वो काम को लेकर हम लोग पूरे अमोल भैया को लेके जा रहे हैं और हम विकास के ऊपर ही बात करके चुनाव लड़ रहे हैं।
जिस तरह से अब शिवसेना के ही दूसरे उम्मीदवार जो पिछले कुछ सालों तक वहां से विधायक रहे हैं रविंद्र वायकर, अब उनको जो है शिवसेना और शिंदे गुट ने उम्मीदवार दिया है यहां पर, तो कितना टक्कर होगा दो शिवसेना होने के नाते?
दो टक्कर आप वापिस बोल रहे हैं, ये दो शिवसेना नहीं है, ये निष्ठा है और गद्दारी है। तो यहाँ पे निष्ठा का विजय निश्चित है। आप देख सकते हैं, ये पहले टाइम अंधेरी पश्चिम में आए, अमोल भैया की रैली निकल रही है और कितनी बड़े पैमाने में महाविकास आघाड़ी के सब कार्यकर्ता जुड़े हुए हैं। मुझे ऐसा लगता है कि हम विकास के मुद्दे पे जीत हासिल करेंगे।
बीजेपी ने जो नारा दिया है अब की बार 400 के पार, क्या लगता है?
वो तो 4 जून में आने वाला टाइम है, वो अभी मैं बोलना नहीं चाहता हूँ, लेकिन मुझे ऐसा लगता है 4 जून को पब्लिक का जो रिजल्ट आएगा उसमें आप देख पाओगे कि 4 से पार है या तड़ी पार है।
जिस तरह से आप पब्लिक के बीच जा रहे हो, क्या क्या मुद्दे सामने आ रहे हैं पब्लिक, क्या क्या समस्याएं हैं उत्तर पश्चिम लोकसभा क्षेत्र में?
नहीं, लोकसभा की अलग अलग समस्या है, अलग अपने 6 विधानसभा का क्षेत्र है ये जोगेश्वरी डिंडोशी से लेकर जू तक का ये एरिया है, इसमें बहुत सारी समस्या है। लेकिन लोकसभा के हिसाब से जो है वो छोटी छोटी नहीं तो बड़ी बड़ी समस्याएं लोकसभा में अमोल भैया के पास रखी हुई है लोगों ने, और अमोल भैया एक बार संसद में जाने के बाद ये सॉल्व करने की कोशिश करेंगे।
जनता से किस मुद्दे को लेकर अपील कर रहे हैं कि इस बार वोट दिया जाए, क्योंकि लगातार सबका साथ सबका विकास का नारा बीजेपी दे रही है?
सर देखो, आप एक बात ख्याल में रखो, जो कोविड में काम किया है वो शिवसैनिक रास्ते पे था। हमको बाला साहब ने एक ही बात सिखाई, 80% समाजकारण और 20% राजकारण। हम लोग 80% समाजकारण के माध्यम से कितने लोगों की जान बचाई है पता नहीं, लेकिन हमने हर एक को हेल्प की है। हमने अंधेरी बोलूँ तो अंधेरी में 3 सेंटर लगाए थे लसीकरण के और इतना अच्छा रिस्पॉन्स मिला था। हमारे उद्धव जी है, उन्होंने बोला था शाखा तिथे दवाखाना, वो माध्यम से हमने 25,000 लोगों को फायदा दिया है।
बिल्कुल, जिस तरह से बात करें तो विकास का मुद्दा और लोगों को निष्ठा का मुद्दा लेकर जो है शिवसैनिक मैदान में उतरे हैं और हमारे साथ ऐसे तमाम शिवसैनिक हैं जो उद्धव ठाकरे गुट के हैं और वो अमोल कीर्तिकर के प्रचार रैली में शामिल हुए हैं। उनका साफ तौर से कहना है कि हम जो है विकास के मुद्दे पर और लोगों को ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि जनता इस बार किसको मतदान करेगी। संजय जी, इस बार का जो मतदान है वो जनता किस मुद्दे को ध्यान में रख के करेगी? कहीं ना कहीं मतदाता भ्रमित भी होंगे क्योंकि अब दो पार्टियां, पहले shivsena एक थी, अब दो पार्टी है।
देखो, यहाँ पे अभी जो इलेक्शन देश में हो रहा है ये मोदी के खिलाफ जनमत है और ये सुनामी मोदी के खिलाफ आई हुई है। इन्होंने 10 साल में जो हिसाब से गवर्नमेंट चलाया है, वो गवर्नमेंट का काम अगर आप देखेंगे तो उसमें लोकशाही की हत्या हो रही है। संविधान जो है उसको कहीं ना कहीं ख़त्म करने की बात मुद्दा आगे आ रहा है। उसके साथ में उन्होंने जो वन नेशन वन इलेक्शन जैसा मुद्दा लाया है, जो लोगों का वोटिंग का अधिकार है वो भी वो ख़त्म करना चाहते हैं। ये मुद्दे को लेके सब जनता, सब कम्युनिटी एक हुई है और आने वाले इलेक्शन में वोटिंग जो है वो इंडिया आघाड़ी के हित में जाएगा और ये मोदी सरकार जाने वाला है।
लेकिन जिस तरह से अगर उम्मीदवार की बात करें तो कहीं ना कहीं लोगों, क्योंकि दो shivsena हो चुकी है, शिंदे गुट की तरफ से रविंद्र वायकर जी को मैदान में लाया गया है, एक तरफ ये कहा जाता है कि ईडी का प्रेशर था इसलिए रविंद्र वायकर जो है, क्या मानते हैं कि आखिर उम्मीदवार क्यों चेंज होते रहते हैं?
कौन रविंद्र वायकर? शिवसैनिकों ने पसीना, खून पसीना एक करके उसको चुन के दिया है। रविंद्र वायकर को कोई नहीं जानता है। shivsena बाला साहब ठाकरे, shivsena उद्धव बाला साहब ठाकरे, इनके वजह से जो शिवसैनिक है उन्होंने उसको चुन के दिया हुआ है, तो वो उसकी लायकी नहीं है, वो डरने वाला शिवसैनिक है, उसको हम लोग ये इलेक्शन में दिखा देंगे।
जिस तरह से अमोल कीर्तिकर पर भी आरोप लगे हैं कि खिचड़ी घोटाला का आरोप लगा है, कांग्रेस के नेताओं ने लगाया था, अब कहीं ना कहीं क्या लगता है कि जनता इन सब मुद्दों को भूलकर एक बार फिर विकास के मुद्दे पर मतदान करेगी?
नहीं, देखो, ये जो गुने डाल रहे हैं, जो इंक्वायरी लगा रहे हैं, वो सब गलत है, झूठ है, इनमें दम नहीं है। ये डरे हुए हैं ताकि उनको मालूम है आने वाले इलेक्शन में हार रहे हैं, वो हार को किधर तो बचाने के लिए ये सबको भ्रमित करने का है, सबके ऊपर झूठे आरोप लगाना है। देखो, एक भी आरोपी अभी तक उसमें क्लियर हुआ नहीं ईडी में या कोई चीज़ में। तो ऐसे मोदी और ये अमित शाह जो हिसाब से देश को लेके जा रहे हैं हुकुमशाही के तरफ, उसके अगेंस्ट में देश वोटिंग करेगा।
बिल्कुल, देश जो है हुकुमशाही के खिलाफ वोटिंग करेगा। और सबसे बड़ी बात है कि मतदान अब 3 चरणों के समाप्त हो चुके हैं और चौथे चरण की बात करें तो 20 मई को जो है मतदान महाराष्ट्र में होंगे, मुंबई की 6 लोकसभा सीटों पे होंगे। आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि किस तरह से अमोल कीर्तिकर जो महाविकास अघाड़ी के उम्मीदवार हैं उनकी रथ यात्रा निकली हुई है। लोग वो प्रचार अभियान अब चरम पर है, क्योंकि चुनाव का जो है धीरे धीरे जो चुनाव का महापर्व है वो अपने अंतिम चरण की तरफ आगे बढ़ता जा रहा है। कैमरामैन देवानंद सिंह के साथ Pradeep Sharma, IN24 news, Mumbai.